दोस्तों, आज आपके मन पसंदीदा channel mix GK by GK Agarwal sir के माध्यम से लेकर आए हैं राजस्थान में राष्ट्रीय उद्यान व वन्य जीव अभ्यारण्य भाग एक से संबंधित प्रतियोगी परीक्षार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। प्रश्न एक, राष्ट्रीय मरुद्यान कहाँ है? सही उत्तर है जैसलमेर व बाड़मेर जिले में। राष्ट्रीय मरुद्यान जो कि जैसलमेर 1900 वर्ग किलोमीटर और 1981 में स्थापित व बाड़मेर बारह वर्ग किलोमीटर जिलों में फैला हुआ। राजस्थान में क्षेत्रफल तीन हजार एक सौ बासठ दशमलव पाँच जीरो वर्ग किलोमीटर की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य। यह नाम मात्र का राष्ट्रीय उद्यान है। वास्तव में इसे अभी तक राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा नहीं दिया गया। इसमें आकल वुड फॉसिल्स पार्क, जिसे जीवाश्म उद्यान या मरुस्थल पार्क स्थित है। इसमें राज्य पक्षी गोडावण पाया जाता है। इस उद्यान में पीवना, विषैला सर्प, चिंकारा, राज्य पशु, सेवण घास बहुत आयत में मिलती है। प्रश्न संख्या दो, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान घना पक्षी विहार। सही उत्तर है भरतपुर में गंभीर व बाणगंगा नदियों के संगम पर। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान घना पक्षी विहार, जो कि एक अभ्यारण्य भारत के प्रमुख पर्यटक परिपथ सुनहरा त्रिकोण दिल्ली, आगरा, जयपुर एवं राष्ट्रीय राजमार्ग 11 पर है। राजस्थान के पूर्वी सिंहद्वार भरतपुर में गंभीर व बाणगंगा नदियों के संगम पर स्थित है। इसका निर्माण किशन सिंह ने स्विट्जरलैंड की झीलों के आधार पर करवाया।
इसे 1956 में पक्षी अभ्यारण्य, 26 अगस्त 1981 में राष्ट्रीय उद्यान, राजस्थान का दूसरा व सबसे छोटा अट्ठाईस दशमलव तिहत्तर वर्ग किलोमीटर राष्ट्रीय उद्यान तथा उन्नीस में यूनेस्को द्वारा विश्व प्राकृतिक धरोहर की सूची में शामिल किया गया। इसके मध्य में शिव केवलादेव का मंदिर है, इसलिए इसका नाम केवलादेव अभ्यारण्य पड़ा। राज्य में पक्षी प्रजातियों की सर्वाधिक विविधता इसी अभ्यारण्य में पाई जाती है। यह अभ्यारण्य एशिया की सबसे बड़ी पक्षियों की प्रजनन स्थली है, अतः इसे पक्षियों का स्वर्ग, पक्षी अभ्यारण्य भी कहते हैं। यहाँ एंचा घास में फंसकर सर्वाधिक पक्षी मरते हैं। यहाँ पर साइबेरियन सारस व लाल गर्दन वाले दुर्लभ तोते पाए जाते हैं। साइबेरियन क्रेन शीत ऋतु में केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में आते हैं। इस उद्यान का संपूर्ण क्षेत्र मैदानी है। यहाँ पर हाल ही में राज्य के प्रथम वन्य जीव प्रयोगशाला स्थापित की जा रही है। यह विश्व के दस शीर्ष अभ्यारण्यों में शामिल है। प्रश्न संख्या तीन, रावली टाडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य। सही उत्तर है अजमेर, पाली व राजसमंद में फैला हुआ। रावली टाडगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि अजमेर, पाली व राजसमंद जिलों में फैला हुआ है। इसका नाम इतिहासकार कर्नल जेम्स टाड के नाम पर पड़ा। प्रश्न संख्या चार, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो कि सवाई माधोपुर राजस्थान में स्थापित है। यह देश का सबसे छोटा बाघ अभ्यारण्य है, जिसे भारतीय बाघों का घर भी कहते हैं। राजस्थान का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि दो सौ बयासी दशमलव जीरो तीन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में है। राज्य में सर्वप्रथम बाघ परियोजना यहीं से शुरू की गई। इसे 1955 में वन्य जीव अभ्यारण्य, अप्रैल 1974 में टाइगर रिजर्व प्रोजेक्ट देश में 1973 में शुरू हुआ में शामिल किया गया तथा 1 नवंबर 1980 में राज्य का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान भी घोषित किया गया। 28 जून 2008 को देश में प्रथम बाघ विस्थापन टाइगर ट्रांसफर की घटना घटित हुई। बाघ सुल्तान व बाघिन बबली को यहाँ से हेलीकॉप्टर की सहायता से सरिस्का अभ्यारण्य में छोड़ा गया। यहाँ पर 1960 में एलिजाबेथ, 1985 में राजीव गांधी, 2000 में बिल क्लिंटन तथा 2005 में मनमोहन सिंह घूमने आ चुके हैं। हाल ही में इसके प्रबंधन हेतु पृथक रणथंभौर बोर्ड का गठन किया गया है। इस अभ्यारण्य में दुर्लभ काला गरुड़ व रेटेड तीतर पाए जाते हैं, जो यह जोगी महल एवं त्रिनेत्र गणेश मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान की सबसे बड़ी झील पदम तलाई झील है। राजस्थान में बाघ परियोजना का जन्मदाता, राजस्थान का टाइगर मैन कैलाश सांखला, जो जोधपुर निवासी हैं, और यह सवाई माधो सिंह वन्य जीव अभ्यारण्य के नाम से भी प्रसिद्ध होता जा रहा है। प्रश्न संख्या पाँच, कैला देवी जीव अभ्यारण्य। सही उत्तर है करौली। कैला देवी वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि करौली में है और यह राष्ट्रीय रण उद्यान रणथंभौर से जुड़ा हुआ है। प्रश्न संख्या छः, दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य। सही उत्तर है कोटा झालावाड़ में स्थित। दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि कोटा झालावाड़ में है, जिसका 203 में दर्रा अभ्यारण्य से नाम बदलकर राजीव गांधी नेशनल पार्क रखा गया तथा 2006 में वसुंधरा सरकार ने इसका मुकुंदरा हिल्स पार्क नाम रखकर राष्ट्रीय उद्यान का स्तर प्रदान करने का प्रस्ताव पारित किया। परंतु इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार ने मंजूरी नहीं दी। यह राज्य का दूसरा बड़ा अभ्यारण्य है, जिसका क्षेत्रफल एक सौ निन्यानवे दशमलव पाँच पाँच वर्ग किलोमीटर है। इस अभ्यारण्य में गागरोनी, हीरामन तोते, हिंदुओं का आकाश लोचन, मनुष्य की आवाज़ में बोलने वाला यह आकाश लोचन, अबली मीणी का महल, राजस्थान का दूसरा ताजमहल, गुप्तकालीन हुणों का शिव मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। गुप्तकालीन हुणों का शिव मंदिर भी यहाँ स्थित है। इसमें सर्वाधिक घड़ियाल व सारस पाए जाते हैं। यह राज्य का तीसरा राष्ट्रीय उद्यान 9 जनवरी 2012 को तथा तीसरा टाइगर प्रोजेक्ट 9 अप्रैल 2013 को घोषित किया गया है। इस टाइगर रिजर्व में चार जिले कोटा, बूंदी, झालावाड़ व चित्तौड़गढ़ का कुल सात सौ उनसठ दशमलव नौ नौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को शामिल किया गया है। दर्रा राष्ट्रीय उद्यान में दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य, चंबल वन्य जीव अभ्यारण्य, जसवंत सागर वन्य जीव अभ्यारण्य अवस्थित हैं। साथियों, आपने आज इस चैनल के माध्यम से राष्ट्रीय उद्यान व वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में दी गई जानकारी को बहुत ही ध्यानपूर्वक सुना व धैर्यपूर्वक अपना समय प्रदान किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।